हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं Economic Importance of pteridophyte के बारे में। ये रहा मेरे बारे में एक छोटा सा इंट्रोडक्शन, मेरी प्रोफाइल रही। तो ये मूव करते हैं लेक्चर की तरफ और डिस्कस करते हैं Economic Importance of pteridophyte के बारे में। तो सबसे पहले अगर हम Economic Importance of pteridophyte की बात करें तो बहुत सारे टेरिडोफाइट्स ऐसे होते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट तरीके की फूड में यूज़ किए जाते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे pteridophyte use as a food, कि फूड में कौन कौन से टेरिडोफाइट्स ऐसे हैं जो कि यूज किए जा सकते हैं। तो बात करते हैं the young leaf of ferns, the circinate Taxus or Chorogyres are used as vegetable. तो कुछ फर्न्स होते हैं जो कि जो उनका यंग लीफ टिप होता है वो है, या एक टेरिडोफाइट्स है टैक्सिस are कोरोजायर। ये दो फर्न्स ऐसे हैं जिनको वेजिटेबल के तौर पे हम यूज कर सकते हैं। तो अगर हम टैक्सिस की बात करें तो ये आपको स्ट्रक्चर यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। ये जो फर्न है इसको हम वेजिटेबल के तरीके से यूज कर सकते हैं। Then the young frond of Amblyopteris prolifera are sold in the market as dheki saag in India and Bangladesh. तो अगर हम बात करें, एक टेरिडोफाइट है जिसका नाम है एम्प्लियोप्टेरिस प्रोलिफेरा। ये ऐसा टेरिडोफाइट्स है, यानी कि ऐसा फर्न ये है जिसको ढेकी साग के नाम से मार्केट में जाना जाता है और ढेकी साग के नाम से ही मार्केट में ये बेचा जाता है। और इसको जनरली इंडिया में और बांग्लादेश में जनरली इसको लोग यूज करते हैं एज ए फूड। Then अगर हम बात करें मेट्यूसिया एक टेरिडोफाइट्स है, ये मेट्यूसिया की एक स्पीसीज है। Matteuccia as canned or frozen are served as spring vegetable in U S A and Canada. तो यू एस ए और कनाडा के लोग क्या करते हैं, इस मेट्यूसिया को स्प्रिंग वेजिटेबल के तौर पे यूज करते हैं। मेट्यूसिया का अगर हम प्लांट देखें तो मेट्यूसिया का प्लांट कुछ इस तरीके से, ये मेट्यूसिया का प्लांट है। और अभी हमने बात किया इसका एम्प्लियोप्टेरिस। एम्प्लियोप्टेरिस एक ऐसा प्लांट होता है जिसको ढेकी साग के नाम से जानते हैं। Then अगर हम कुछ और टेरिडोफाइट्स की बात करें, जैसे मार्सिलिया की अगर हम बात करते हैं तो मार्सिलिया की लीफ जो होती है उसको एज ए वेजिटेबल के तरीके से उसको भी यूज कर सकते हैं और उसको सूसनी के नाम से जाना जाता है। इसको हम इसका जो कॉमन नेम है मार्सिलिया का, उसको सूसनी के नाम से जाना जाता है और वेजिटेबल के तौर पे इसको यूज कर सकते हैं। मार्सिलिया का डायग्राम आपको कुछ यहाँ पे दिखाई दे, दे रहा होगा, ये मार्सिलिया है आपका।
Then the rhizome of many ferns such as Pteris rich in starch is used as food. तो कुछ फर्न्स ऐसे होते हैं जिनका राइजोम जो होता है वो यूज किया जाता है एज ए फूड, क्योंकि उसमें बहुत ही रिच अमाउंट में स्टार्च प्रेजेंट होते हैं। इसके एग्जाम्पल की अगर बात करें तो टेरिस जो होता है, टेरिस एक ऐसा फर्न होता है जो कि जिसके राइजोम में स्टार्च बहुत ही रिच अमाउंट में पाया जाता है और उसको फूड के तरीके से यूज कर सकते हैं। तो टेरिस की अगर हम बात करें तो ये टेरिस आपका टेरिस यहाँ पे दिखाई दे रहा है। Then the corm modified stem of Isoetes is used as a food by pigs, ducks and other animals. तो जो मॉडिफाइड स्टेम होता है, यानी कि मॉडिफाइड स्टेम को कॉर्म के नाम से जानते हैं, वो आइसोइट्स एक ऐसा टेरिडोफाइट्स है जिस जिसका जो कॉर्म होता है वो फूड के तरीके से यूज किया जाता है और कुछ एनिमल्स जैसे पिग्स हो गए, डक्स हो गए, ये लोग क्या करते हैं इसको एज ए फूड के तरीके से यूज करते हैं। तो आइसोइटिस आइसोइट्स का डायग्राम आपको ये दिखाई दिखाई दे रहा होगा। तो ये कुछ आ, जो इंपॉर्टेंट टेरिडोफाइट्स हो गए, यानी कि फर्न्स की बात अगर हम कर रहे हैं तो यहाँ पे कुछ टेरिडोफाइट्स हो गए जैसे आइसोइट्स, मेट्यूसिया, टैक्सिस, मार्सिलिया, टेरिस और एम्प्लियोप्टेरिस प्रोलिफेरा, कुछ ऐसे टेरिडोफाइट्स हैं जिसको फूड के तौर पे यूज किया जा सकता है। Then अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ टेरिडोफाइट्स ऐसे भी होते हैं जिनको हम फॉडर के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें कि dry fronds of many ferns, हम फ्रंट का टर्म क्यों यूज कर, करते हैं, क्योंकि जो टेरिडोफाइट्स की पत्तियां होती हैं वो बहुत ही मतलब काफी बड़ी बड़ी होती हैं, तो उनको जनरली लीफ ना बोल करके जनरली हम फ्रंट्स के नाम फ्रंट्स से ही बोलते हैं। तो dry fronds of many ferns, जो फर्न्स के लीव्स हैं यानी कि फ्रंट्स हैं, वो जब ड्राई हो जाते हैं तो उसको कैटल जो होते हैं वो यूज करते हैं एज ए फोडर के तरीके से। तो ढेर सारे जो टेरिडोफाइट्स हैं जैसे कि ये आपको दिखाई दे रहे होंगे, बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टेरिडोफाइट्स, इसकी इसकी जो लीव्स होती है उसको वो जब सूख जाता है तो ये फोडर के तरीके से जो कैटल्स होते हैं उनके इस्तेमाल में यूज किया जाता है। Then अगर हम बात करें the cordified lamina Marsilea, Marsilea ये है, आपका डायग्राम दिखाई दे रहा होगा मार्सिलिया का। इसका कॉर्डिफाइड लेमाइना जो होता है वो रिजेंबल करता है किससे, क्लवर यानी कि ट्राइफोलियम से, यानी कि यानी कि इसको हम जनरल भाषा में अगर बोले तो लॉन्ग इसको हम बोल सकते हैं, has been use as fodder for animals as a substitute for clover. तो क्लबर की जगह पे हम इसको मार्सिलिया का जो कॉर्डिफाइड लेमाइना होता है उसको यूज कर सकते हैं और एनिमल्स इसको फोडर के तरीके से एनिमल को फोडर के तरीके से दिया जा सकता है। तो ये कुछ टेरिडोफाइट्स हो गए जिसको हम फॉडर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Then pteridophytes कुछ ऐसे भी होते हैं जिनका मेडिसिनल यूज होता है। तो मेडिसिन मेडिसिन में यूज होने वाले होने वाले टेरिडोफाइट बहुत ढेर सारे होते हैं। तो हम कुछ कुछ डिस्कस करते हैं जो इंपॉर्टेंट टेरिडोफाइट्स है जो कि मेडिसिन में यूज किए जाते हैं। तो सबसे पहला नाम आता है लाइकोपोडियम का। लाइकोपोडियम आपको कुछ यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, ये लाइकोपोडियम का स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा होगा, ये भी लाइकोपोडियम है, ये भी लाइकोपोडियम है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लाइकोपोडियम की। तो लाइकोपोडियम के जो स्पोर्स होते हैं, the spores of Lycopodium have been widely used in pharmacy as protective dusting powder.
तो लाइकोपोडियम के जो स्पोर्स होते हैं वो as a protective dusting powder के तरीके से फार्मेसी में यूज किए जाते हैं बहुत ही widely for tender skin and also as a water repellent. तो स्किन के जो जो स्किन होते हैं उस पर इसको लगाने के लिए उसको यूज किए जाते हैं, जैसे कि dusting powder, protective dusting powder ये होता है, स्किन पे लगा लेते हैं तो स्किन में इन्फेक्शंस वगैरह नहीं होते हैं। और इसको हम वाटर रिपेलेंट भी इसको हम यूज कर सकते हैं, वाटर रिपेलेंट में भी यूज कर सकते हैं। तो लाइकोपोडियम जो है बहुत ही वाइडली यूज किया जाता है क्योंकि मैक्सिमम लोग जो होते हैं वो स्किन के ऊपर पाउडर लगाते हैं ताकि जो उनमें रेडिएशंस की वजह से स्किन जो हो खराब ना हो और इन्फेक्शंस की वजह से जो बैक्टीरियाज वगैरह है या जो फंजाई वगैरह है उस पर आकर के जो अटैक करते हैं तो उसकी वजह से स्किन डैमेज हो जाती है। तो इसको स्किन प्रोटेक्टर के रूप में यानी कि प्रोटेक्टिव डस्टिंग पाउडर के रूप में लाइकोपोडियम को हम यूज कर, करते हैं। Then lycopodium की ही अगर हम बात करें तो the folios of lycopodium are used as tincture. तो लाइकोपोडियम का जो फोलियोज होता है वो टिंचर की तरीके से यूज किया जा सकता है, टिंचर पाउडर के तरीके से। Ointment and cream as a stomachin and diuretic. तो ऑइंटमेंट एंड क्रीम के तौर पे भी इसका हम यूज कर सकते हैं लाइकोपोडियम का। तो लाइकोपोडियम जो है बहुत ही वाइडली यूज किया जाता है एज ए मेडिसिन के तौर पे। तो अगर हम मेडिसिन की बात करें तो मेडिसिन में लाइकोपोडियम जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Then कुछ और बात कर लेते हैं, हम इसी लाइकोपोडियम की बात कर लेते हैं। तो the foliage decoction is used in homeopathy to treat diarrhoea, bladder irritability, eczema, rheumatism, constipation and inflammation of liver. तो ये लाइकोपोडियम का ही जो मेडिसिन में यूज किया जा रहा है। बहुत ढेर सारी जो डिजीजेज होती है, जैसे डायरिया की बात करें हम, ब्लैडर इरिटेबिलिटी की बात करें हम, एजाइमा की बात करें, रूमेटिज्म की बात करें, कॉन्स्टिपेशन और इन्फ्लेमेशन ऑफ लिवर में भी इस फोलियोज का जो लाइकोपोडियम का फोलियोज होता है उसका यूज किया जाता है। Then एक दूसरा ही बहुत ही इंपॉर्टेंट जो टेरिडोफाइट है उसका भी मेडिसिनल यूज बहुत ही अच्छा है, जिसका नाम है इक्विसिटम। तो इक्विसिटम क्या होता है, इक्विसिटम के अंदर सैलिसिलिक एसिड और सिलिकेट्स जो होते हैं वो बहुत ही रिच अमाउंट में पाए जाते हैं। तो इक्विसिटम का डायग्राम आपको कुछ यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, ये इक्विसिटम है। तो अगर हम बात करें potassium, aluminium and manganese along with the fifteen type of flavonoid compound have been reported from Equisetum. Equisetum इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसमें पोटेशियम, एल्यूमिनियम, मैग्नीज और उसमें about fifteen type of flavonoid compounds जो हैं अभी तक रिपोर्ट किए जा चुके हैं। तो ये जो कंपाउंड सारे हैं इनका मेडिसिन में बहुत ही अच्छा यूज माना जाता है। इसकी वजह से इक्विसिटम जो है वो टेरिडोफाइट इक्विसिटम उसका मेडिसिनल यूज बहुत ही ब्रॉड वे में, वे में है।
तो अभी हम देख लेते हैं कि इक्विसिटम का यूज क्या क्या है। The flavonoids and saponins are assumed to cause the diuretic effect. Flavonoid और स्पोनिन्स जो होते हैं वो डायूरेटिक इफेक्ट में आ, इसको यूज कर सकते हैं। Then अगर हम silicon is believed to exact connective tissues strengthening and anti arthritic action. तो जो सिलिकॉन्स होते हैं जो उसे निकाले जाते हैं सिलिकॉन्स, वो कनेक्टिव टिश्यूज स्ट्रेंथनिंग में यानी कि कनेक्टिव टिश्यूज के जो स्ट्रेंथ होती है उसको बढ़ाने में और एंटी एंटी आर्थ्रेटिक एक्शन, जो एंटी आर्थ्रेटिक एक्शंस होते हैं उसके यूज के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और कुछ several ferns have been used as herbal medicine, और कुछ जो फर्न्स और भी होते हैं उनको हर्बल मेडिसिन में भी यूज किया जाता है। Then एक और हम टेरिडोफाइट की बात करेंगे जिनका मेडिसिनल यूज बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो हम बात करेंगे एस्प्लेनियम की। एस्प्लेनियम तो an oil five percent phillyrin and five to eight percent silicic acid extracted from the rhizome of Aspidium. तो एस्प्रीडियम से क्या होता है, ये फिल्मेरॉन और फिलिसिसिक एसिड जो है वो क्या किया जाता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है कहाँ से, इस एस्प्रीडियम की राइजोम से। एस्प्रीडियम का जो राइजोम होता है उससे ये ऑयल निकाला जाता है और उसका यूज कहाँ होता है, वर्मीफ्यूज में, स्पेशली अगेंस्ट टेपवर्म। टेपवर्म से अगेंस्ट जो है ये ऑयल को यूज किया जाता है। Then अगर हम एस्प्लीनियम की ही बात करें तो the decoction of Asplenium is used for cough and good hair wash. तो इसको कफ में और हेयर वॉश में भी इसका हम यूज एस्प्लीनियम का एस्प्लीनियम ऑयल का कर सकते हैं। Then एक और टेरिडोफाइट की अगर हम बात करें जिसका नाम है लाइकोपोडियम। तो लाइकोपोडियम जो होता है, the expectorant of Polypodium is used as a mild laxative while the tonic is used for dyspepsia. तो पॉलीपोडियम जो होता है उसका माइल्ड टेक्सटेसिव यूज है और डिस्पीसिया एक डिजीज होता है जिसको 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 हम क्या करते हैं कि पॉलीपोडियम का टॉनिक बना करके हम यूज करते हैं कि डिस्पीसिया जो डिजीज होता है वो सही हो जाता है। Then loss of appetite and hepatic problem, loss of appetite में और हेपेटिक प्रॉब्लम में भी इस पॉलीपोडियम का यूज हम करते हैं। Then अगर हम बात करें एक और इंपॉर्टेंट टेरिडोफाइट की जिसका नाम है ऑसमुंडा। ये आपको ऑसमुंडा का प्लांट दिखाई दे रहा होगा, ये ऑसमुंडा है। Then अगर हम बात करें ऑसमुंडा की तो root decoction of Osmunda regalis is used for treatment of jaundice. तो ऑसमुंडा रिगेलिस को हम जॉन्डिस में जॉन्डिस के जॉन्डिस के डिजीज में हम ट्रीटमेंट के लिए यूज कर सकते हैं। The ointment made from its root is used for application of wound. और उसके रूट से यानी कि ऑसमुंडा रिगेलिस के रूट से एक ऑइंटमेंट निकाला जाता है जिस जिसको हम वुंड में यूज कर सकते हैं। वुंड वुंड में आराम से इसको यूज कर सकते हैं और वो बहुत ही इफेक्टिव होता है। Then the extraction of Osmunda vulgaris, एक और इसका स्पीसीज है ऑस्मुंडा का ही, ऑस्मुंडा ये रिगेलिस था, ये वुल्गारिस है। तो ऑस्मुंडा वुल्गारिस जो होता है वो commonly known as green oil charity, जिसको हम ग्रीन ऑयल चैरिटी के नाम से जानते हैं, ये यूज किया जाता है किसमें, वुंड्स में। इसका भी यूज वुंड्स में ही होता है। Then अगर हम बात करें एक और इंपॉर्टेंट टेरिडोफाइट लेते हैं जिसका नाम है मार्सिलिया। ये मार्सिलिया आपको है, मार्सिलिया आपका है, ये मार्सिलिया का डायग्राम आपको दिख रहा होगा। The chemically active principle marceline isolated from Marsilea. तो एक केमिकल निकाला जाता है जिसका नाम है मार्सिलिन, जो कि मार्सिलिया से निकाला जाता है, जो कि बहुत ही इफेक्टिव एजेंट होता है, जो कि sedative and anti convulsant principle में इसको यूज किया जाता है। Then अगर हम बात करते हैं एक और टेरिडोफाइट की जिसका नाम है ड्रायोप्टेरिस। ड्रायोप्टेरिस का डायग्राम आपको यहाँ पे कुछ दिखाई दे रहा होगा, ये ड्रायोप्टेरिस का प्लांट है। The rhizome and frond base of Dryopteris have been used to determine the origin and pathway of dispersed pathogenic insects like corn ear worm. तो अगर हम बात करते हैं ड्रायोप्टेरिस की, तो इसका जो राइजोम होता है और इसका जो फ्रंट का बेस होता है उसको हम यूज करते हैं डिटरमाइन करने के लिए कि जो डिस्पर्स पैथोजेनिक इंसेक्ट्स होते हैं उनको हम क्या कर क्या कर सके, उसका पाथ हम आ, पाथ को हम क्या कर सके, उसको हम उसकी ओरिजिन, पाथ की ओरिजिन को हम डिटरमाइन कर सके। तो इसका यूज किया जाता है, ड्रायोप्टेरिस का यूज किया जाता है। Then एक और इंपॉर्टेंट हम टेरिडोफाइट की बात करें जिसका नाम है ऑफियोग्लाइसम। तो ऑफियोग्लाइसम जो होता है एज ग्रीन ऑयल चैरिटी, इसको भी ग्रीन ऑयल चैरिटी के नाम से ही जानते हैं हम। और एक्सट्रैक्शन जब इसका होता है ऑयल का, ऑफियोग्लाइसम से जो ऑयल निकालते हैं उसको बोलते हैं green oil charity is also use as remedy for wounds, इसको भी वुंड्स में ही यूज करते हैं। Then अगर हम बात करें टेरिडोफाइट की, तो टेरिडोफाइट हॉर्टिकल्चर प्लांट जो होते हैं इसमें भी इसको यूज कर सकते हैं। यानी कि अगर हम बात करें many species of pteridophytes are cultivated for their aesthetic value, तो बहुत सारे टेरिडोफाइट्स ऐसे होते हैं जिनकी एस्थेटिक वैल्यू होने की वजह से उनका कल्टीवेशन किया जाता है। Many variants and cultivars of Psilotum have been brought in cultivation in nurseries and greenhouses in the nickname of whisk fern. तो बहुत सारे नर्सरीज में और ग्रीन हाउसेज में साइलोटम को विस्क फर्न के नाम से नाम से इसको क्या किया जाता है, कल्टीवेट किया जाता है। तो हॉर्टिकल्चर में भी टेरिडोफाइट का बहुत ही अच्छा रोल माना जाता है। Then हम कुछ टेरिडोफाइट्स की बात कर लेते हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट यूजेस हैं, जैसे कि कुछ इंपॉर्टेंट टेरिडोफाइट्स ही हैं जिसका जो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है वो टेबल के फॉर्म में दिया हुआ है, हम एक एक करके इसको देख लेते हैं। जैसे कि Rumohra antiformis adentiformis sorry Rumohra adentiformis जिसको हम लेदर लीफ फर्न के नाम से जानते हैं, इसका यूज है कट फ्लावर अरेंजमेंट में।
Then Marsilea, Marsilea का फूड में यूज करते हैं। एजोला, एजोला को बायो फर्टिलाइजर के तरीके से यूज करते हैं। ड्रायोप्टेरिस, ड्रायोप्टेरिस का यूज ट्रीटमेंट ऑफ टेपवर्म में किया जाता है। अगर टेपवर्म किसी को टेपवर्म का डिजीज किसी को हो जा रहा हो जाता है तो ड्रायोप्टेरिस यूज किया जाता है। Then Pteris vittata, Pteris vittata का use removal of heavy metals from soil bioremediations में किया जाता है इसका यूज। Then Pteridium species, इसका use leaf yield green dye में किया जाता है। इक्विसिटम स्पीसीज, इक्विसिटम स्पीसीज का यूज स्टेम फॉर सोकरिंग में किया जाता है। Then Psilotum, Lycopodium, Selaginella, Angiopteris और मैरिएटिया, इसका इसका यूज जो है ऑर्नामेंटल प्लांट में किया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट pteridophytes हैं जिसका अलग अलग यूज है। Then अब हम आगे आगे मूव करते हैं और देखते हैं कि लैंडस्केप एंड फ्लोरल इंडस्ट्रीज में भी टेरिडोफाइट का बहुत ही अच्छा यूज माना जाता है। तो बात करते हैं हम ferns are great landscape plants. Ferns जो होते हैं बहुत ही अच्छे लैंडस्केप प्लांट माने जाते हैं and are use for their attractive lacy foliage. और इनका यूज हम हमको हम करते हैं क्योंकि इनका इनका जो फोलियोज लेसी फोलियोज होता है बहुत ही अट्रैक्टिव माना जाता है। जैसे कि आप ये देख रहे हैं इसका फोलियोज है, ये कितना अट्रैक्टिव तरीके से है, मतलब बहुत ही देखने में अच्छा लग रहा है। ये इसका लीफ है, ये बहुत ही अच्छे अच्छे तरीके से ये दिखाई दे रहा है हमको, बहुत ही attractive. Then in the floral industry fern are used for both house plants and greenery for floral arrangement. तो फ्लोरल इंडस्ट्रीज की अगर हम बात करें तो फर्न को हम हाउस प्लांट और ग्रीनरी और फ्लोरल अरेंजमेंट के तौर पे भी इसको हम यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये देखने में बहुत अच्छा लगता है, तो इसकी वजह से इसको हम हाउस प्लांट के रूप में भी रख सकते हैं। Some of the most popular ferns for these purposes. और अगर हम इस इसमें इस इस टर्म की अगर हम बात करें, फर्न की बात करें कि इस पर्पज के लिए, यानी कि हाउस प्लांट की बात अगर हम करें या फ्लोरल अरेंजमेंट जो इसका होता है वो बहुत ही बहुत ही अट्रैक्टिव होता है, इसकी वजह से इसको हम हाउस प्लांट के तौर पे यूज कर सकते हैं। तो अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉपुलर फर्न्स को अगर लें, जैसे कि नेफ्रोलेपिस, नेफ्रोलेपिस स्पीसीज एक है यहाँ पे आ, जिसको हम स्वॉर्ड फर्न के नाम से जानते हैं। नेफ्रोलेपिस का आपको एग्जैक्ट यहाँ पे ये आपको प्लांट दिखाई दे रहा होगा, ये नेफ्रोलेपिस का प्लांट है। Then bird nest fern, जिसको हम एस्प्लेनियम के नाम से जानते हैं, एस्प्लेनियम नाइडस, ये बर्न बर्ड नेस्ट फर्न के नाम से जाना जाता है। आ, इसका जो एस्प्लेनियम नाइडस होता है, ये आपका डायग्राम यहाँ पे कुछ दिखाई दे रहा है इसका। Then and floral fern, जिसको रिमोरा रिमोरा का प्लांट जो होता है, जिसको हम फ्लोरल फर्न के नाम से जानते हैं, ये आपका रिमोरा का प्लांट है, रिमोरा का प्लांट हो गया आपका। तो इसकी स्पीसीज ये है, नेफ्रोलेपिस की एक स्पीसीज ये है, ये एस्प्लेनियम की स्पीसीज है और ये रिमोरा की स्पीसीज है। तो लैंडस्केप एंड फ्लोरल इंडस्ट्रीज में, यानी कि हर पर्पज ऑफ हाउस प्लांटेड एंड ग्रीनरी जो होती हैं उसके तौर पे हम इसको टेरिडोफाइट्स को भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उनके लीव्स जो होते हैं वो बहुत ही अट्रैक्टिव होते हैं, तो उनको हम एक तरीके से फ्लोरल इंडस्ट्रीज में भी इसका बहुत ही अच्छा यूज़ माना जाता है। Then pteridophyte use as a fertilizer. तो एक बहुत ही अच्छा हमने यूज़ पढ़ा टेरिडोफाइट का, जो कि हमने मेडिसिन में पढ़ा। अब दूसरा एक बहुत ही अच्छा यूज़ हम फर्टिलाइजर में पढ़ने वाले हैं। तो फर्टिलाइजर की अगर हम बात करें तो the mosquito fern Azolla pinnata, Azolla pinnata को मॉस्किटो फर्न के नाम से भी जाना जाता है। Is barely recognise as a fern. इसको बहुत ही बेसिकली फर्न बोला जाता है क्योंकि ये फर्न जैसा होता नहीं है, दिखता नहीं है, लेकिन ये फर्न ही होता है। It is small and aquatic. ये कैसा होता है? छोटा होता है और एक्वेटिक होता है। फ्लोटिंग ऑन पॉन्ड्स, पॉन्ड्स के सरफेस पे ये तैरता रहता है। तो इसको जनरली लोग देखने के बाद में ऐसा ऐसा लगता है कि जैसे ये फर्न है ही नहीं है, लेकिन आ, भले ही वो स्मॉल इन साइज में है, एक्वेटिक है, फ्लोटिंग है, पॉन्ड्स के ऊपर ऊपरी सरफेस पे वो तैरता रहता है, लेकिन वो है तो फर्न ही, जिसको हम एजोला पिन्नाटा के नाम से जानते हैं। इसका कॉमन नेम जो होता है वो मॉस्किटो फर्न होता है। It has the ability to fix nitrogen. इसके पास एबिलिटी uh, होती है नाइट्रोजन को फिक्स करने की, and make it available to other plant, make it available to other plant. और नाइट्रोजन फिक्सेशन करने के बाद में ये दूसरे प्लांट को ये अवेलेबल वो करवाता है। And this ability has led to its extensive use with water crop such as rice. तो राइस में जब राइस का यूज होता है, मतलब राइस के क्रॉप में इसका जो होता है बहुत ही अच्छा यूज माना जाता है। Then azolla की ही बात करें, Azolla pinnata has a symbiotic association with nitrogen fixing blue green algae namely Anabaena azollae. तो एजोला पिन्नाटा जो होता है वो नाइट्रोजन फिक्सेशन में तो पार्टिसिपेट करता ही है, लेकिन ये एसोसिएशन में यानी कि सिम्बायोटिकली एसोसिएटेड होता है किसके साथ में? ब्लू ग्रीन एल्गीज के साथ में। जैसे कि एक ब्लू ग्रीन एल्गी है Anabaena Anabaena azollae. Due to this property the agronomic potential of Azolla as biofertilizer for rice has been recognized in many countries including India, Philippines, U S A, Sri Lanka and Thailand. तो ये सारी प्रॉपर्टीज जो एजोला पिन्नाटा के अंदर होती है, इसकी वजह से ये जो बायोफर्टिलाइजर के तौर पे यूज किया जाता है किसमें? राइस में। तो इसको बहुत सारी कंट्रीज जो है बहुत ही अच्छा, इनमें बहुत ही अच्छे तरीके से बायोफर्टिलाइजर के तौर पे यूज किया जाता है। जैसे इंडिया की बात करें, फिलीपींस की बात करें, यू एस ए की बात करें, श्रीलंका की बात करें और थाईलैंड की बात करें, तो इन कंट्रीज में एजोला पिन्नाटा का यूज बायोफर्टिलाइजर के तौर पे किया जाता है, बहुत ही वाइडली किया जाता है। It has been also found that by applying Azolla the soil fertility improve by increasing total nitrogen availability, organic carbon, phosphorus and potassium. तो एजोला का यूज और भी सॉइल फर्टिलिटी के तौर पे भी किया जाता है, क्योंकि इसमें जो होता है नाइट्रोजन कंटेंट ये एजोला पिन्नाटा बढ़ा देता है सॉइल में, और ये जो सॉइल के अंदर जो ऑर्गेनिक कार्बन, फास्फोरस और पोटेशियम होते हैं वो दूसरे प्लांट्स को ये अवेलेबल करवाता है। इसकी वजह से ये सॉइल सॉइल फर्टिलिटी में भी इसका बहुत ही अच्छा रोल माना जाता है। Then azolla की ही अगर हम बात करें तो Azolla has also been use as food supplement in fresh or dried or silage form for a variety of animal including pigs, cattle, rabbits, ducks, chicken and fishes. तो एजोला जो होता है, एजोला का यूज जो है फूड सप्लीमेंट में भी किया जाता है। जैसे कि अगर पिग्स की बात करें, कैटल की बात करें, रैबिट की बात करें, डक्स, चिकन एंड फिशेस की बात करें, तो ये जो होते हैं ये फूड के तौर पे इनको दिया जाता है azolla. Then other uses of azolla including uh, hydrogen production, biogas production is an ingredient in soap production and to certain extent as human food. तो एजोला जो होता है बहुत सारे और भी इसके यूजेस होते हैं, जैसे कि हाइड्रोजन प्रोडक्शन की बात करें, बायोगैस प्रोडक्शन की बात करें, इंग्रेडिएंट इन सोप, सोप के इंग्रेडिएंट में भी इसका यूज किया जाता है और ह्यूमन के फूड में भी इसका यूज किया जाता है। तो एक एजोला एजोला जो है, एजोला टेरिडोफाइट्स का प्लांट जो है, जिसको मॉस्किटो फर्न के नाम से जानते हैं, वो बहुत ही अच्छा एक फर्टिलाइजर के तौर पे उसको यूज किया जाता है और उसके डिफरेंट डिफरेंट काम भी है यहाँ पे। तो इस तरीके से एजोला जो है वो टेरिडोफाइट्स में एक अलग तरीके से यूज किया जाता है, मतलब एक अलग तरीके से प्लेस उसका उसको दिया जाता है, क्योंकि बायो फर्टिलाइजर में बहुत ही अच्छा यूज माना जाता है इस एजोला का। Then कुछ और यूजेस की अगर हम बात करें तो ferns provide natural vegetation that's important to both wild life and birds. तो फर्न्स जो होते हैं वो नेचुरल वेजिटेशन क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि क्या होता है कि जो कि इंपॉर्टेंट माना जाता है वाइल्ड लाइफ एंड बर्ड्स के लिए। Then अगर हम बात करें various animals uses ferns as food while birds and small creatures use the plants for cover. तो बहुत सारे बर्ड्स ऐसे होते हैं, बहुत सारे जो टेरिडोफाइट्स ऐसे होते हैं जो कि टेरिडोफाइट्स का फर्न्स जो होता है वो फूड के तौर पे यूज करते हैं, और कुछ स्मॉल बर्ड्स जो होते हैं वो अपने आप को कवर करने के लिए भी इसका यूज करते हैं। Some of the ferns are used in handicrafts. Uh, Petioles of certain ferns are used for making bakeries and uh, bracelets. तो कुछ फर्न्स ऐसे भी होते हैं जिनको जिनको हम हैंडीक्राफ्ट्स में यूज कर सकते हैं, और कुछ टेरिडोफाइट्स यानी फर्न्स के जो पेटियोल्स होते हैं उनका यूज बास्केटरी एंड ब्रेसलेट्स बनाने में किया जाता है। Then pteridium leaves are use for making the green dye. Pteridium एक टेरिडोफाइट्स होता है जिसका यूज हम ग्रीन डाई बनाने में करते हैं। Then अगर हम बात करें club mosses are use as dry industrial lubricant since its microscopic spore contains non volatile oils. तो जो क्लब मॉसेस होते हैं उनको हम ड्राई इंडस्ट्रियल लुब्रिकेंट्स के तौर पे यूज कर सकते हैं। Then अगर हम बात करें the spores are also use as flash powder in photography and also ये fingerprint powder in forensic investigations. तो जो कुछ स्पोर्स होते हैं टेरिडोफाइट्स के उसको फ्लैश पाउडर फोटोग्राफी में यूज करने के लिए और फिंगरप्रिंट पाउडर जो कि फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन में यूज किया जाता है उसको बनाने में भी ये किया जाता है। तो ये हो गई ओवरऑल बात Economic Importance of pteridophyte की। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक जरूर करें। इनफैक्ट आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं and don't forget to subscribe my YouTube channel biology by S K sir. Thank you so much.